प्रधानमंत्री आवास योजना की नई सूची जारी कर दी गई है। यदि आप इस योजना के पात्र हैं तो आप अपना नाम इस सूची में खोज सकते हैं और आवास योजना प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, मैं हूं सूरज शुक्ला, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट ही इस पर आ सकते हैं। आने के बाद ये वेबसाइट आपके मोबाइल फ़ोन में इस प्रकार से ओपन होती है। आपको वेबसाइट के होम पेज में इन थ्री डॉट के ऊपर, थ्री लाइंस के ऊपर टिक करना है। टिक करने के बाद आपको आवास सॉफ्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। आपको इस पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको S E C C reports यानी ई सेक्शन के ऑप्शन में यहाँ पर फोर्थ नंबर पर category wise S E C C data verification summary के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। इस पेज में आपको सबसे पहले अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लेनी है। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं आपको अपनी स्टेट इसमें सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद में आपको इसमें अपना ज़िला सेलेक्ट करना है। आप जिस ज़िले से बिलोंग करते हैं इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद तीसरे नंबर पर आपको इसमें अपना विकास खंड सेलेक्ट करना है। विकास खंड सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने इसका फोर्थ ऑप्शन ओपन हो जाता है। अब इस ऑप्शन में आपसे आपकी ग्राम पंचायत पूछी जाती है। जो आपकी ग्राम पंचायत हो आप इसमें सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स में फिल करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। फिल करने के बाद आपके ग्राम पंचायत की लिस्ट इस प्रकार से ओपन हो जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं आपके ग्राम पंचायत में जिन लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिए गए होंगे उनकी पूरी लिस्ट, उनके नाम, beneficiary name, father name, mother name, category, पूरी डिटेल आ जाती है। यदि आपका नाम इसमें है तो आप अपने नाम की पूरी जानकारी चेक करने के लिए कि आपको आपका पेमेंट कितना दिया गया है सरकार द्वारा, चेक करने के लिए आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर के ऊपर क्लिक करना होगा। एग्जाम्पल के लिए हम किसी एक रजिस्ट्रेशन नंबर के ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये फॉर्म इस प्रकार से ओपन हो जाता है। इसको सही प्रकार से देखने के लिए आपको इसे डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने ये इस प्रकार से ओपन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बेनिफिशरी की पूरी डिटेल दी हुई होती है, कितने प्र-, कितने पैसे उसे दिए गए हैं तथा आपकी जो मकान की फ़ोटो खींची गई होंगी जब आप इस योजना के पात्र बने होंगे, वो भी डिटेल आपको इसमें मिल जाती है। इस प्रकार से आप अपना नाम तथा पूरी डिटेल इस प्रकार से आसानी से खोज सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो में कोई डाउट रह गया हो तो आप हमसे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल sarkari jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।